Hello everyone, welcome to Goldy's Tasteful Kitchen. आज मैं आपके लिए बहुत इजी और बहुत झटपट बनने वाले तवे पे बनाने वाले सैंडविच लेकर आई हूँ। यकीन मानिए खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं, सिंपल हैं, बहुत कम इंग्रेडिएंट के साथ हैं। ये देखिए मैंने whole wheat bread ली है, चार पीस ले ली है, फ्रेश ब्रेड लें, थोड़ा Chat Masala हमने इसमें निकाल लिया है, Chat Masala है, नमक है स्वाद के अनुसार और Red Chilli Powder है। ये ऑप्शनल है, आप चिली फ्लेक्स भी यूज कर सकते हैं। ये अमूल की Cheese Slice है और ये वेरका का Paneer है जिसको हम यूज करेंगे, थोड़ा सा Butter है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये Paneer को हमने धो लिया है अच्छे से। अब हम इसके बीच में से ऐसे स्लाइस काटेंगे। देखिए इस टाइप से करके हम इसके स्लाइस कट कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, हमने इसका ऐसे पतला स्लाइस निकाल लिया है एक। इसको अभी अलग रखते हैं और इसको ओपन करते हैं Cheese Slice को। तो ये निकालने के बाद हम सबसे पहले रखेंगे इसके ऊपर Cheese Slice और यहाँ रखेंगे हम ये Paneer का पीस जो करीब पूरा पूरा इसके ऊपर आ गया है। और इसमें हम, क्योंकि चीज में नमक होता है तो बहुत कम नमक इस पे डालेंगे, थोड़ा Red Chilli Powder डालेंगे और Chat Masala अच्छे से डालेंगे। और आप इसमें कोई वेजिटेबल कुछ नहीं डालिए, बिल्कुल ये सिंपल वाला बहुत टेस्टी लगने वाला है। एक बार ट्राई करके देखिएगा। बहुत क्वेश्चन आते हैं कि हम इसमें वेजिटेबल्स डाल सकते हैं, हम इसके अंदर मेयोनीज डाल सकते हैं, तो वो मैं आपको कहना चाहूंगी, देखिए सैंडविच आप अपने तरीके से किसी भी तरीके से बना सकते हैं और वो बहुत अच्छे बनते हैं। बट जो मैं बता रही हूँ उसको आप एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। और ये हम चीजी बना रहे हैं तो एक स्लाइस हम इसके ऊपर और लगा देंगे और इसको कर देंगे पैक। तवा गरम हो गया है, इसके ऊपर अब हम थोड़ा सा Butter लगाएंगे, Butter या घी जिसमें भी आप सेकना चाहें, और इसको हम ऐसे रख देंगे। ऊपर भी इसके थोड़ा सा Butter लगा देंगे। थोड़ा Butter हमने ऐसे ऊपर लगा दिया है और इसको हम हम धीरे से पलट देंगे। ये देखिए, जितना आप क्रिस्पी करना चाहें उतना क्रिस्पी करें, स्लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएं। तब तक हम एक सैंडविच और तैयार करते हैं।
तो एक स्लाइस हमने फिर से रख लिया है और ये Paneer की एक लेयर हम लगा लेंगे। इसमें से हमारे तीन चार सैंडविच आराम से बन जाते हैं, तो आप ये ध्यान रखिएगा इसको बनाते वक्त। और सेम हम इसके ऊपर Red chilli powder, कुछ और आप बिल्कुल मत यूज कीजिए, पहले ऐसे ही बनाकर खाइए और फिर आप अपने तरीके से भी कोई भी सैंडविच बनाकर खा सकते हैं। ये ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट स्पॉन्जी, चीजी होता है, बहुत टेस्टी लगता है। एक और स्लाइस और ये कर दिया हमने इसको पैक। अब हम देखते हैं अपना पहला सैंडविच। तो ये देखिए, अभी हम और थोड़ा सा इसको क्रिस्पी करेंगे दोनों तरफ से। और मैं यहां से आपको साइड से दिखाऊं, ये देखिए चीज कैसे मेल्ट हो गया है, तो बहुत बढ़िया लगने वाला है। और ये दूसरा सैंडविच भी हमने रख दिया है और ये देखिए बहुत ये क्रिस्पी बन गया है। मैं आपको इसकी आवाज सुनाती हूँ, देखिए, और बिल्कुल भी जला नहीं है, बहुत अच्छे से ये बना है। बस हमें गैस का जो है वो ध्यान रखना है कि हमें स्लो टू मीडियम पर ही इसको पकाना है। तो इसकी करते हैं प्लेटिंग। तो ये देखिए अब हम इसको कर, कट करते हैं। आप आवाज सुन रहे हैं, बहुत ही यमी लगने वाला ये सैंडविच बनकर तैयार है। देखिए फुल ऑफ Cheese Paneer, अंदर से सॉफ्ट ऊपर से क्रिस्पी। तो आप जरूर ट्राई कीजिएगा। ये सैंडविच भी सिक गया है, इसको भी हम यहाँ ले आते हैं, करते हैं, इसको भी कट करते हैं। और भाई आप बनाइए, खाकर बताइए कि आपके सैंडविच कैसे बने। बहुत यमी हैं। Thank you so much. तो लग रहे हैं ना यमी, ट्राई जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching.